दोस्तों जिनें चत्पटा खाने का स्वाद पसंद है उन्हें अचार चटनी वगएरा जरूर पसंद आता है उनी मैंसे एक है करोंदे का अचार जो बहुत ही स्वाधिस्ट लगता है बारिस का टायम आ चुका है और करोंदे भी मार्केट में आ चुके हैं तो ये अचार बना के रख लीजिए चले फ्रेंज आजम कुछ नया सीखते हैं हमने यहां 15-16 हरी मिर्च ली है और 100 गराम के करीब करोंदे लिए हैं इन्हें हमने रात में अच्छे से धुल कर रख लिया था और इनका अच्छे से पानी छट गया है और ये अच्छे से सूख भी गये हैं अब हम करॉंदे काट लेते हैं तो चाकू से करॉंदे को 20 से काटेंगे इसी तरह से हम सभी करॉंदे काट लेते हैं तो हमने सभी करॉंदो को काट लिया है अब हम काटेंगे हरी मिर्च तो हरी मिर्च को भी 20 से हम इस तरह से काट लेंगे तो हमने दोनों चीजों को काट लिया है अब हमें क्या करना है 15 मिनिट के लिए हम इने धूप में रख देंगे जिससे इनका पानी और अच्छे से भी सूख जाए अगर आप क्या धूप नहीं है तो आप पंके में भी रख सकते है 15 मिनिट हो गए है और अच्छे से सूख गए है ऐसा करने से आपका अचार खराब नहीं होगा अब हम इसका अचार बना लेते हैं तो अचार बनाने के लिए हमने यहां एक पैन लिया है और इसमें 2 चमच सौफ डालेंगे एक चमच काली सर्षों डालेंगे अगर आपके पास पीली सर्षों हैं आप वो भी ले सकते हैं आधा चमच से थोड़ा जादा मैथी दाना डालेंगे और थोड़ा सा हम जीरा डालेंगे इन सबी चीजों को हलका भून लेते हैं मसालों को हमें जादा नहीं भूनना है इसमें जो नमी है बस पूर चली जाए तो मसालों मैंसे अच्छी खुस्बू आने लगी है और ये भून गए हैं अब हम गैस बंद कर देते हैं एक हम लेंगे ग्रैंडिंग जार और इसमें हम मसालों को डाल देंगे और इसे हम दरदरा पीस कर तयार कर लेते हैं तो मसालों को हमने पीस लिया है और हमें इस तरह से पीसना है देखिए हलका दरदरा ही पीसना है तो आप देख सकते हैं कि तेल में से धुआ निकलने लगा है तो आप देख सकते हैं कि तेल में से धुआ निकलने लगा है अब हम गैस बंद कर देंगे और तेल को हलका ठंडा कर लेते हैं तो तेल हलका ठंडा हो गया है अब हम इसमें डालेंगे काली सर्षों, आधा चमच और एक तेहाई चमच हम अजुआइन डालेंगे और थोड़ी सी हम हिंग डालेंगे एक चौथाई चमच के करीब अब हम डालेंगे कटे हुए करोंदा और मिर्च इन्हें चमच से चला लेते हैं भुने हुए मसाले डालेंगे जिन्हें हमने पीसा था और मसाले को भी अच्छे से मिला लेते हैं आधा चमच हली पाउडर डालेंगे और आधा चमच लाल कस्मीरी मेच डालेंगे इससे बहुत ही अच्छा कलर आता है अचार में और इन्हें भी हम अच्छे से मिला लेते हैं चम्मच से अब हम डालेंगे इसमें दो चम्मच नमक तो नमक आप अपने स्वाद के उन्शार भी ले सकते हैं नहीं तो आप दो चम्मच नमक डाल दें और नमक को भी अच्छे से मिला लेते हैं एक चमच बिनेगर डालेंगे यानि सफेज सिर्का इसे डालने से अचार खराब नहीं होता है आपके अचार में तेल भी कम है तब भी आपका अचार खराब नहीं होगा इसे हम अच्छे से मिला लेते हैं तो आप देख सकते हैं कि अचार में कितना अच्छा कलर आया है और इसे बनाने में हमें बहुत ही कम मसाले लगते हैं और यह बहुत ही जल बनकर तयार हो जाता है तो यही था मेरा आज का वीडियो अगर आपको अचार की रेस्पी पसंद आई हो तो लाइक कीजिए चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए थैंक यू